सो फ्रेंड्स अभी अभी रिसेंटली मैं जो है apple event की जो है वो लाइव स्ट्रीम देख रहा था यूट्यूब पे, तो वहाँ से जो है मेरे को कुछ पता चला और आज हम बात करने वाले हैं उसी टॉपिक के बारे में, वो है मैक ओएस का न्यू अपडेट, वो है मैक ओएस Sonoma. अभी दोस्तों ये अपडेट कैसा है, क्या होने वाला है, सबको आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कैसे इसके फीचर्स रहने वाले हैं। आज हम बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में। आगे अगर ये अपडेट हमारे मैकबुक में आएगा तो मैं आपके लिए इसके लिए वीडियो भी लेके आऊँगा, तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कि जैसे मैं वो वीडियो लाऊँ तो आपके पास भी नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले इसके फीचर्स के फर्स्ट इंप्रेशन की। तो फ्रेंड्स फटाफट से शुरू करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी टाइम वेस्ट करें। तो फ्रेंड्स बात करते हैं अपनी जो मैक ओएस Sonoma है उसके फीचर्स के बारे में। पहला जो फीचर यहाँ पे apple के थ्रू मेंशन किया गया है वो है स्क्रीन सेवर का। तो स्क्रीन सेवर का फीचर यहाँ पे क्या काम करता है, जैसे कि आपको एक इमर्सिव व्यू प्रोवाइड करेगा। बहुत ज़्यादा रेवोल्यूशनरी फीचर यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलता। जैसे कि अगर आप कोई मैक मिनी चला रहे हैं, आप डिस्प्ले चला रहे हैं, अगर आप उसमें कोई बहुत देर तक इनएक्टिविटी रहती है आपकी, तो मतलब कुछ टाइम बाद वो एक स्क्रीन सेवर मोड में चला जाएगा, जिसमें कि कुछ वो पिक्चर जो है उसको थ्री डी में प्ले करने लगेगा। और जैसे ही आप उस पर टैप करेंगे, जैसे आप वो पासवर्ड मांगता है, जैसे कि जैसे आप पासवर्ड टाइप करेंगे तो अगर आपका वॉलपेपर वही है पीछे भी, तो वो भी उस वॉलपेपर को थ्री डी लिया थ्री डी में आपका मूव करके थोड़ा सा इमर्सिव एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आपको ये फीचर के बारे में तभी पता चलेगा जब आप इसको रियल टाइम में एक्सपीरियंस करेंगे। तो फ्रेंड जो हमारे नेक्स्ट फीचर है, हम बात करते हैं यहाँ पे जो हमारे मैक ओएस Sonoma में आने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक विडजेट्स के फीचर आने वाले हैं। तो देखो पहली पहली बात तो ये कि विडजेट्स के फीचर विंडोज़ में बहुत पहले से, एंड्रॉयड में बहुत पहले से, आईओएस में, आईपैड ओएस में और मैक ओएस में अब आए हैं। तो फ्रेंड्स बात कर जाए विडजेट्स के फीचर्स क्या है, तो दोस्तों वही वही बेसिक से विडजेट्स जो आपके होते हैं, उसमें क्लॉक्स, वेदर्स और ये सब रिपोर्ट्स, कोई माइक्रोसॉफ्ट एज का विडजेट हो गया, कोई न्यूज़ का हो गया। लेकिन इसमें एक बेटर फीचर उन्होंने प्रोवाइड करा जो कि ऑल सबसे हटके है, वो ये है कि अगर आपके आईफोन में कोई विडजेट है, जैसे कि आपके कार की कोई ट्रैकिंग है कि कितने किलोमीटर कहाँ से चल चुकी है, ऐसे कोई ट्रैकिंग का अगर विडजेट है और आपका जो मैक ओएस है वो सेम वाईफाई से कनेक्टेड है जिससे आईफोन है, तो वो विडजेट आप, जैसे कि आप जानते ही हैं आईफोन जो है वो सीमलेसली कनेक्ट तो हो ही जाता है, तो वो जो विडजेट है ना आप उसको यहाँ पे आराम से मूव कर सकते हैं और आप अपने मैक ओएस से उसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये जो एक फीचर है ये तो मेरे को औरों से बेटर लगा है, लेकिन ये जो विडजेट लाने का है इसमें कोई ज़्यादा रेवोल्यूशनरी चेंज मेरे को देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ, ये जो मैक ओएस और आईपैड ओएस का फीचर जो है विडजेट को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ये बहुत एक अच्छा फीचर मेरे को देखने को मिला है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की जो हमारा आता है मैक ओएस Sonoma में। तो फ्रेंड्स जिस चीज़ का हम सब लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे उसके ऊपर अब फ़िलहाल जो है वो मैक ओएस पे बात करी गई है, वो है गेमिंग। तो यहाँ पे क्या गेमिंग के टॉपिक्स हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल तो, क्योंकि अब भी गेमिंग के आने में टाइम लगने वाला है। तो यहाँ पे गेमिंग पे क्या बात करी गई है मैं वो आप लोगों को बता देता हूँ। गेमिंग पे मेनली बात ये करी गई है कि जो आपका गेम मोड है आपके पीसी में आने वाला है, पीसी कह लीजिए या लैपटॉप या मैकबुक कह लीजिए, उनमें आपको देखने को मिल जाएगा। गेमिंग मोड क्या करेगा, आपका जो रे ट्रेसिंग है उसको एनहांस कर देगा, आपका जो कोर्स परफॉर्मेंस है उसको फुल बूस्ट कर देगा और ये आपके कुछ गेमिंग परफॉर्मेंस को बूस्ट करने वाला है। और जैसे कि आपको पता ही है कि आ, कुछ apple के डिवाइसेस में जैसे कि मैक या मैक मिनी में मेटल थ्री का सपोर्ट होता है। तो हमें जैसे कि पता ही है, हमें जैसे कि इस बात का पता ही है कि जो मेटल थ्री है उससे हमें काफ़ी इंप्रेसिव रिजल्ट्स देखने को मिले हैं गेमिंग में, Resident Evil eight Village and Fortnite and काफ़ी सारे गेम्स में हमें काफ़ी इंप्रेसिव रिजल्ट्स और एफ पी एस का बुक्स देखने को मिला है। तो ये जो है मेटल थ्री यहाँ पे काम आने वाला है। यहाँ पे अब क्या करा जा रहा है, जो कि एक, एक अब मैं आपके लिए गुड न्यूज़ देने वाला हूँ, गेम्स को कन्वर्ट किया जाने वाला है। गेम्स को कैसे कन्वर्ट किया जाए, जिस कोड में भी लिखे गए हैं, जिस प्लेटफॉर्म के लिए, उसका कन्वर्ट करेगा मैक ओ एस अपने आप और उसको आपके लिए प्ले करेगा और मेटल थ्री जो है वो आपकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करेगा। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि ये तो एक मेरे हिसाब से गुड मूव है आगे गेमिंग के पर्सपेक्टिव से। अगर मैकबुक में गेमिंग लाई जाती है तो काफ़ी सारे विंडोज़ का भी बिजनेस डाउन होने वाला है। अगर आप जानते हैं कि अगर आपको लगता है कि बिजनेस डाउन होगा या नहीं होगा, आप ज़रूर हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट फीचर के बारे में जो हमारे मैक ओ एस Sonoma में देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा नया फीचर है वो कुछ होने वाला है वीडियो कॉन्फ्रेंस से रिलेटेड, जो मेरे को तो पर्सनली ये फीचर जो है अच्छा लगा है। तो जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ, जैसे कि ये एक बैकग्राउंड है, आप इसको बैकग्राउंड समझ लीजिए कि यहाँ पे एक प्रेजेंटेशन डिस्प्ले हो रही है और मैं जो है वो प्रेजेंटेशन को डिस्प्ले कर रहा हूँ एक वीडियो कॉल में। तो यहाँ क्या होगा, जैसे कि मेरी वीडियो कॉल चल रही है तो अगर आपको कोई कंटेंट यहाँ पे देखना है तो मेरे को जो है वो यहाँ से साइड मूव होना पड़ेगा और आपको फिर वो कंटेंट दिखाई देगा। जैसे कि बहुत से आप इंडियन हैं तो आपने देखा भी होगा, अगर आप ऑनलाइन क्लास लेते हैं तो अगर कोई कंटेंट यहाँ लिखा गया और मैं उसके पीछे अड़ गया तो बहुत बार टीचर को हटाना पड़ता था कि आप हट जाओ, फिर हम इसका कंटेंट जो है वो व्यू कर पाएंगे। तो अब जो है वो ऑनलाइन में थोड़ा सा बेटर लाया गया है। वो क्या करेगा, जो आपका कैमरा है वो आपको डिटेक्ट करेगा सिर्फ इतनी बॉडी। जैसे कि अगर मैं देखूँ तो अगर आप इसके पर्सपेक्टिव में देखें तो मेरी सिर्फ इतनी बॉडी जो है कटआउट एक है जो उसके आगे है, तो वहाँ पे भी यही करा जाने वाला है। एक प्रेजेंटेशन मेरे पीछे चल रही होगी, मैं अपने कटआउट को जो मेरा पूरा एक कटआउट है उसको उठा के यहाँ से उठा के यहाँ कर सकता हूँ, यहाँ से उठा के यहाँ कर सकता हूँ, उसको मैं एडिट कर सकता हूँ, जो कि फीचर्स पहले मेरे हिसाब से प्रोवाइड इतने करे गए थे और अगर करे भी गए थे तो वो जो है अच्छे से वर्क नहीं करते थे। मैंने भी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स और गूगल मीट और जूम इस्तेमाल करके देखा है। तो फ्रेंड्स ये जो फीचर आपकी बारी बहुत ही इमर्सिव और बहुत ही इंप्रेसिव लाने वाले हैं और उसमें कुछ अलग अलग मोड्स भी आने वाले हैं कि अगर मेरे को सिर्फ एक सर्कल में करना है बहुत छोटे में तो उसको भी कर सकते हैं, उसको हम कहीं भी मूव कर सकते हैं। वो हमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का फीचर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी मेरे को हेल्पफुल लगा है। तो आप अपना ओपिनियन जरूर इस पर कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की तरफ। So friends let's take a look on the new features in Safari. तो दोस्तों जो आप अगले फीचर्स हैं वो हमें सफारी में देखने को मिलते हैं। वो कैसे कैसे फीचर्स हैं चलिए आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे जो सबसे पहले ध्यान रखा गया है वो ध्यान रखा गया है यहाँ पे प्राइवेसी का। प्राइवेसी का ध्यान कैसे रखा गया है वो फटाफट से मैं आपको बताने वाला हूँ, सारे फीचर एक्सप्लेन करने वाला हूँ जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। यहाँ पे जो कि प्राइवेट विंडो है जो सबसे पहले इंट्रोड्यूस करने वाला वो मैक ही था, वो इसमें apple में भी बताया हुआ है apple ने ही कि सफारी में सबसे पहले प्राइवेट विंडोज़ हुई थी। तो अब क्या है, प्राइवेट विंडोज़ को लॉक कर दिया जाएगा जब आप उनको इस्तेमाल नहीं करेंगे। आपको एक पासवर्ड देना होगा और जो उसमें जो और साइट्स हैं उनको लोडिंग में भी लॉक कर दिया जाएगा। मतलब एक तरीके से जो ट्रैकर्स हैं आपके जो ऐड दिखाने वाले उनको सबको जो है डिसेबल करा जाने वाला है, आपके प्राइवेसी का यहाँ पे पूरा ध्यान रखा जाने वाला है। जो आप अगर यूआरएल के थ्रू ट्रैक होता है तो वो भी आपकी जो यहाँ पे ट्रैकिंग जो है वो अब नहीं होने वाली सफारी के थ्रू। तो यहाँ पे जो है मेरे हिसाब से सफारी अब सेफेस्ट ब्राउजर होने वाला है बाय फार। अपने नेक्स्ट फीचर्स के बारे में बात करते हैं। कुछ नेट नेट फीचर्स हैं हमारे यहाँ पे। पास कीज़, पास कीज़ तो गूगल में अब आप कहेंगे कि पहले से है, ये मैं कहूँगा काइंड ऑफ सिमिलर है, काइंड ऑफ सिमिलर नहीं भी है। पास कीज़ का इन्होंने सेटअप का कुछ नहीं बताया, लेकिन जो यहाँ पे पास कीज़ का इन्होंने डिस्कस करा है वो भाई ये डिस्कस करा है कि पास कीज़ जो है वो शेयरेबल होंगी पहले तो, और वो ये कि अगर आप अलग अलग साइट्स के लिए जैसे अब आप कोई एक पास की बनाते हैं तो वो आप पास की से जो है वहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, आपको पासवर्ड्स की नीड नहीं होगी वहाँ पे, और वो पास की आपके मैक में सिक्योर रहने वाली है, ये बात तो हमको सबको पता ही है। और बात करें जाए यहाँ पे एक जो उसके नए फीचर्स ऐड हुए हैं इसमें ही हो रहा है वो है प्रोफाइल्स का। प्रोफाइल्स का आप, आप लोग ये कहेंगे ये जो फीचर है तो पहले से यार माइक्रोसॉफ्ट एज में है, लेकिन अब apple वालों ने अब ऐड कराया तो करा है, जो भी हम उसको नहीं बदल सकते। लेकिन जो ये सफारी का ये जो फीचर है प्रोफाइल, जिसमें हम क्या कर सकते हैं, एक ही साइट पे अगर हम चाहते हैं कि हमारी होम वाली आईडी लॉगिन हो और एक ही साइट पे हम चाहते हैं कि हमारी बिजनेस वाली आईडी लॉगिन हो, तो हम दोनों को अलग अलग टैब में कर सकते हैं। ये थोड़ा सा बेटर फीचर लगा मेरे को कंपेरिजन टू विंडोज़, या फिर आप कोई भी किसी से भी कंपेरिजन कर सकते हैं कि ये फीचर अच्छा लगा मेरे को। जैसे आपने कोई साइट पर भी बिजनेस प्रोफाइल से लॉगिन कर रखा है तो अगर आप प्रोफाइल्स में जाएंगे तो आप वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं होम। जैसे ही आप होम में सेलेक्ट करेंगे तो आपकी नेक्स्ट टैब खुल जाएगी और होम की जो टैब खुलेगी, होम जो प्रोफाइल खुलेगा उसके अंदर भी वही साइट होम की जो आईडी है उससे लॉगिन हो जाएगी। तो आप इससे अपना जो काम है वो बहुत आसान कर सकते हैं, जो कि हमारे एक्सपीरियंस को और बेटर बनाने वाला है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे एक्सक्लूसिव और सबसे बेस्ट फीचर की जो मेरे को यहाँ पे लगा, दी वेब ऐप्स। यहाँ पे वेब ऐप्स क्या काम करने वाले हैं, जैसे कि आपने देखा है जो आपके ऐप्स हैं आईपैड ओएस में वो कितने सेपरेटेड और कितने बेहतरीन हमें लुक देते हैं। जैसे कि इस साइड में हमारे जो मेन्यू है वो पूरा इस साइड में हमारा टेक्स्ट है वो पूरा पूरा डिस्प्ले में बिल्कुल बहुत सारे एलिमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं, बहुत सारी डिटेल्स हमें देखने को मिलती हैं। क्या क्या हमारे सेटिंग्स में, जैसे हम सेटिंग्स ओपन करेंगे तो लेफ्ट साइड में हमारी सेटिंग्स होती है, राइट साइड में अपना सेटिंग शो हो रही होती है कि वो सेटिंग्स में है क्या, ऐसे हमें यूआई देखने को मिलता है। कुछ इस तरीके का ही बहुत सी जितनी भी सपोर्टेड वेबसाइट्स हैं, काफ़ी सारी काफ़ी सारी वेबसाइट को यहाँ पे सपोर्ट किया गया है, थर्ड पार्टी वेबसाइट्स को उनको सपोर्ट किया गया, उनको एक ऐप के जैसा कन्वर्ट कर दिया जाएगा सफारी के थ्रू। आपको जो एक्सपीरियंस मिलने वाला है वो बिल्कुल एक आईपैड के ऐप आप समझ सकते हैं, उससे भी बेटर एक्सपीरियंस आप समझ सकते हैं, वो भी एक साइट के ऊपर। आप उसको जो अपने डॉक में भी पुट कर सकते हैं एज अ ऐप बनाकर। जैसे कि मैं जूम की बात करूं, जूम पे आप अपना देखते हैं उसको बहुत अच्छे से उसने ऑर्गेनाइज कर रखा है, तो आप जूम को अपने डॉक में प्रेजेंट कर सकते हैं। और अगर आप गूगल मीट को इस्तेमाल करते हैं, गूगल मीट पर उसने ऑर्गेनाइजेशन अच्छी कर रखी है, अगर आप चाहते हैं कि गूगल मीट को मेरे को बार बार ना खोलना पड़े तो आप उसको अपने डॉक में कर सकते हो, और वहाँ पर कोई शॉर्टकट का ऐसा सिंबल भी नहीं आने वाला जो अलग से आपको दिखाए कि एक शॉर्टकट है, आपको एक बिल्कुल ऐप की तरह ही वो देखने को मिलेगा। बस थोड़ा सा वो होगा वेब पर, लेकिन आपको बिल्कुल एक ऐप की तरह वर्किंग यहाँ पे देखने को मिलेगी।
तो फ्रेंड्स ये थे कुछ फीचर जो कि हमारे मैक ओ एस में आने वाले हैं मैक ओ एस Sonoma में। और अगर आपको कोई भी डाउट हो मैक ओ एस Sonoma से रिलेटेड दोस्तों, अभी तो कोई रिलीज डेट इसकी जो है नहीं बताई गई है, रूमर तो मैं मुझे भी इसके कोई रूमर्स भी नहीं मिले हैं, लेकिन हाँ इतना है कि जल्द से जल्दी अपडेट आ जाएगा, क्योंकि जैसे कि उन्होंने आई ओ एस सेवनटीन के बारे में बताया, बहुतों को आई ओ एस सेवनटीन का अपडेट मिल गया है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैकबुक एयर का या फिर मैकबुक का या फिर ये जो मैक ओ एस Sonoma है, मैं इसके अपडेट की फुल डिटेल लाऊं, जब इसका अपडेट आ जाए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना, जिससे मैं सबसे पहले आपके पहले आपके पास वीडियो लाऊं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि जो मैं वीडियो बनाऊं इस मैक ओ एस Sonoma के ऊपर आगे जब अपडेट आएगा, मेरे पास मैकबुक एयर है उसमें, तो उसका मैं फुल डिटेल रिव्यू देने वाला हूं कि कैसा है, क्या गेम मोड है। मैं शायद अगर आप लोग कहें, अगर आपकी इतनी डिमांड होती है तो मैं उसमें गेमिंग की टेस्टिंग भी करने वाला हूं, जो कि एक नया गेम लॉन्च होने वाला है मैक ओ एस के लिए, वो है डेथ स्ट्रैंडिंग। ये भी गेम इसमें लॉन्च होने वाला है, तो अगर आप कहेंगे तो मैं उसकी भी टेस्टिंग कर दूंगा, लेकिन मेरे को थोड़ा सा इसके लिए अगर आप सपोर्ट करेंगे तो मैं उसकी भी टेस्टिंग कर दूंगा। साथ साथ में अगर आप चाहते हैं कि फुल इसका रिव्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, और अगर आपका कोई भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना, उससे हमको काफ़ी मोटिवेशन मिल जाएगा आगे वीडियोस बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, स्टे सेफ।